हेलो एंड welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके redmi या फिर mi mobile में लॉक स्क्रीन पे automatic wallpaper change होते तो आप इसे कैसे stop कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं जब भी यहाँ पे मोबाइल अनलॉक करने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे ऑटोमेटिकली wallpaper change होते। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आप इसे कैसे ऑफ कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे आपके मोबाइल के सेटिंग में जाना है। मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पे लॉक स्क्रीन दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ पे लॉक स्क्रीन के बटन पे क्लिक कर देना है। लॉक स्क्रीन के बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पे बटन दिखाई देगा, ग्लेंस फॉर mi. आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इस ऑप्शन को ऑफ कर देना है। स्किप के बटन पे क्लिक कर देना है। स्किप के बटन पे क्लिक करने के आपके कभी भी लॉक स्क्रीन पे wallpaper ऑटोमेटिकली चेंज। वीडियो से मदद होती है तो प्लीज दोस्त के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इससे आपका कोई बैलेंस नहीं जाएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।